Hello everyone, welcome to my YouTube channel. आप सभी का स्वागत है हमारे आज के इस वीडियो में। और फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे Group-D के डीवी यानी कि डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन और मेडिकल से जुड़े हुए कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स पर। देखो, आपको पता है कि आ, कई सारे जोन में आपका डीवी और मेडिकल स्टार्ट हो चुका है। तो अब फाइनली हम लोग क्या करेंगे, अब कल से जो है मैं आपको डिटेल वीडियो भी दूंगा। और अगर सबसे पहले तो मैं बता दूं, किसी भी स्टूडेंट का डीवी मेडिकल कंप्लीट हो चुका है और वो अपना एक्सपीरियंस हमारे साथ शेयर करना चाहता है तो मैं आपको जो है अपनी ईमेल आईडी बता रहा हूँ, exam guru two four six zero at the rate Gmail dot com. इस पर आप मुझसे एक बार कांटेक्ट ज़रूर करें। आपकी छोटा सा जो प्रयास है वो काफ़ी लोगों की मदद कर सकता है। अभी आज मेरी एक स्टूडेंट से बात हुई है जिनका डीवी जो है चंडीगढ़ जोन से कंप्लीट हुआ है, ठीक है। तो यहाँ पर जो डीवी मेडिकल है उसका हालांकि शॉर्ट रिव्यू मिला है, लेकिन शॉर्ट रिव्यू में बहुत अच्छी अच्छी बातें उन्होंने बताई हैं और काफ़ी इन्फॉर्मेटिव ये वीडियो आपके लिए रहेगा। तो फिर से मैं एक बार रिक्वेस्ट करना चाहूँगा आप लोगों से, किसी भी स्टूडेंट का किसी भी जोन से अगर डीवी मेडिकल कंप्लीट हो चुका है तो अपना थोड़ा सा एक्सपीरियंस अपने पाँच सात मिनट निकाल के आप हमसे बात जरूर करें। एक बार आप मुझे मेल कर दें, ठीक है, या फिर मेरे टेलीग्राम में ज्वाइन करके लिंक डिस्क्रिप्शन में है, वहाँ पर एक बार आप मुझे बोल दें, मैं आपसे कॉन्टैक्ट कर लूँगा। तो अभी फाइनली जो है हम बात करते हैं डीवी के बारे में। तो देखो, एक तो बड़ा पॉइंट ये पता लगा है कि जो फालतू के डॉक्यूमेंट है वो ज़्यादा चेक इस बार नहीं हो रहे हैं। अभी क्या है कि देखो, जल्दीबाजी बहुत हो रही है हम लोगों को, जल्दी से जल्दी वैकेंसी को कंप्लीट करना है। वो रिजल्ट में भी हम लोगों ने देखा कि जल्दीबाजी का नतीजा आ, कितना गलत है। ऐसा ही कुछ डीवी में भी देखने को मिला है। ऐसा बताया जा रहा है कि जो आपके मेन मेन डॉक्यूमेंट है, जैसे आपकी टेंथ की जो मार्कशीट है, ठीक है, वो प्रॉपर चेक कर रहे हैं, उसमें नाम, एक एक अक्षर आपका नाम जो है, roll number, date of birth, वो बहुत ही बारीकी से चेक हो रही है। उसके अलावा जैसे ट्वेल्थ हो गया, या फिर अगर आपका जो है आईटीआई वगैरह अगर आपने भरा है, जैसे आप सीसी वाले हैं तो ज़रूरत है, अदरवाइज़ फालतू के twelfth, graduation, BTech, BTech के जो डॉक्यूमेंट है आपको ले जाने की आवश्यकता नहीं है, क्योंकि ना तो वो चेक करेंगे। मुझे ऐसा बताया गया है कि किसी स्टूडेंट ने रिक्वेस्ट किया था कि सर ये चेक कर लो, तो उन्होंने साफ साफ मना कर दिया कि ऐसा इसकी आवश्यकता नहीं है, तो आपको फालतू के डॉक्यूमेंट ले जाने की कोई आवश्यकता नहीं है। दूसरा, यहाँ पर कास्ट सर्टिफिकेट बहुत अच्छे से चेक हो रहा है। कास्ट सर्टिफिकेट के रिगार्डिंग, ओबीसी के रिगार्डिंग तो मैंने एक वीडियो बनाया था, वो देख लेना कैसे बनेगा, कौन सा बनेगा, उस वीडियो में बताया है। बाकी जो आपका कास्ट का सर्टिफिकेट है, एस सी, एस टी और ओबीसी, और साथ में जैसे ईडब्ल्यूएस का सर्टिफिकेट है या फिर ईबीसी का सर्टिफिकेट है, इनकम का सर्टिफिकेट है, ये प्रॉपर बनवा लेना। नोटिफिकेशन में सारा दिया गया है कितना पुराना चलेगा कितना नहीं चलेगा, तो वो प्रॉपर बनवा लेना। वहाँ पे अगर देखो एक चीज़ और यहाँ पे मैं आपको इंपॉर्टेंट बता देता हूँ, जैसा मुझे आज पता लगा है कि अगर किसी के पास डॉक्यूमेंट नहीं है, वहाँ पे किसी के पास कोई कास्ट के सर्टिफिकेट में इशू आया था और अभी हाल फिलहाल में, तो उनको एक हफ्ते का टाइम दिया गया है और एक हफ्ते बाद उनको फिर से बुलाया गया है कि अपना डॉक्यूमेंट प्रॉपर लेके आओ। तो टाइम तो सभी जोन में आपको दिया जाएगा, कोई डॉक्यूमेंट आपका तैयार नहीं है, लेकिन दिक्कत यह है कि आप बहुत दूर जाएंगे, फिर वापस आएंगे, फिर जाएंगे, तो उसमें आपको दिक्कत आएगी। अदरवाइज आप लोग जो है डॉक्यूमेंट वगैरह अपने प्रॉपर तैयार करें। दूसरा, यहाँ पे आधार कार्ड वगैरह आपका सही होना चाहिए और फोटो, तीन चार चीज यहाँ पर ये मेनली चेक हो रही है। जैसे मैंने आपको बताया, टेंथ की मार्कशीट वगैरह आपकी होगी, कास्ट का सर्टिफिकेट, ईडब्ल्यूएस वाला हो गया, या फिर या जो आपका एस सी एस टी का है, आधार कार्ड हो गया, फोटो हो गया। बाकी जिसके पास एप्लीकेशन फॉर्म नहीं है, सीबीटी का हाफ पोर्शन एडमिट कार्ड का नहीं है, तो बिल्कुल निश्चिंत होके जाओ, ऐसा कुछ नहीं है। कुछ जगह पर तो चेक भी नहीं हो रहा, सिकंदराबाद में तो चेक भी नहीं हुआ। बाकी अगर नहीं है तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, ठीक है। अब यहाँ पर जो है अगर डॉक्यूमेंट के बारे में बात करें तो मैंने आपको बता दिया कोई डॉक्यूमेंट आपके पास तैयार नहीं है अगर सही नहीं है तो उसके लिए आपको टाइम मिलेगा एक हफ्ते का, ठीक है। तो फालतू के डॉक्यूमेंट लेके नहीं जाने। अब मेडिकल की बात करें थोड़ा सा, तो मेडिकल के बारे में मैंने पता किया है। सबसे पहले जहां पर भी आपको मेडिकल सेंटर अलॉट किया जा रहा है वहां पे जितने भी स्टूडेंट जा रहे हैं उनको आ, चार पांच के ग्रुप में बना दिया जा रहा है। मतलब जैसे चार चार के ग्रुप वहाँ पे बना दिए, क्योंकि सभी का क्या कर सकते हैं, जैसे अगर सभी को यूरिन वाली लाइन में लगा दें या सभी को एक्सरे वाली लाइन में लगा दें तो बहुत डिले हो जाएगा। वहाँ पे ग्रुप्स बना दे रहे हैं, जैसे पहले ग्रुप का वो आइज़ का चेकअप ले रहे हैं, दूसरे ग्रुप को चेस्ट वाले रूम में भेज रहे हैं कि चेस्ट का एक्सरे करा लो। और चेस्ट का एक्सरे देखो यहाँ पे जो है काफ़ी लोग पूछते हैं क्यों कराया जाता है, तो मुझे पता लगा है कि आज जो है एक स्टूडेंट का चेस्ट का जब एक्सरे होता है ना तो फेफड़ों की स्थिति उसमें पता लग जाती है, साथ में रिब्स वगैरह भी पता लग जाता है थोड़ा। तो किसी को वहाँ पे ट्यूबरक्लोसिस यानी कि टीबी की थोड़ी सी प्रॉब्लम आई है, तो वहाँ पर उनको पेंडिंग में रखा गया, मतलब पेंडिंग में ये बोला गया कि बैठो आपसे जो है दोबारा डिटेल में लिया जाएगा। तो दूसरा यहाँ पे यूरिन का टेस्ट, जैसे पहले ग्रुप का चेस्ट का एक्सरे ले लिया, दूसरे का यूरिन टेस्ट हो गया। यूरिन टेस्ट बेसिकली शुगर के लिए हो रहा है और किसी स्टूडेंट का वहाँ पे शुगर भी पाया गया है, डायबिटीज जिसको बोलते हैं, तो वो भी टेस्ट हो रहा है। उसके अलावा देखो जो आपकी आईज है ना वो प्रॉपर चेक हो रही है। आईज का टेस्ट बहुत बारीकी से लिया जा रहा है, कलर ब्लाइंडनेस का, आपका जो है नियर विजन का, डिस्टेंस विजन का, वो बारीकी से चेक हो रहा है। दूसरा आंखों से जुड़ा हुआ एक और इंपॉर्टेंट पॉइंट समझ लो, जिस स्टूडेंट को भी चश्मा लगा हुआ है, ये सोच के मत जाना कि मुझे चश्मा वहाँ पे नहीं बताना है या चश्मा नहीं दिखाना है। अपने चश्मे का जो मिनिमम नंबर आपका बन सकता है वो किसी भी डॉक्टर से जाओ, जैसे कोई चश्मे की जांच करने वाले होते हैं, वहाँ से वो स्लिप निकलवाओ या किसी डॉक्टर के यहाँ चेक करा के वो लिखवा के लाओ जो आपका नंबर है, और अपना चश्मा साथ में लेके जाना। जो साथ में चश्मा नहीं ले जा रहा है, नंबर नहीं ले जा रहा है, और वहाँ पर उनको लगा कि इसको तो चश्मा लगा हुआ है, तो वो क्या करेंगे, आपको भेजेंगे बाहर कि जाओ डॉक्टर से, किसी भी आइज के डॉक्टर से कॉन्टैक्ट करो, वहाँ पे अपने चश्मे का नंबर लिखवा के आओ और अपनी आंखें चेक करा के आओ। तो चश्मे वाले स्पेशल ध्यान दो कि अपना चश्मा और उसका नंबर प्रॉपर लिखवा के ले जाना, चाहे वो कितना भी है, ठीक है। उसके बाद एक और इंपॉर्टेंट पॉइंट जो पता लगा है वो है हर्निया, हाइड्रोसील और पाइल्स। यहाँ पर जो है आपकी हर्निया की, हाइड्रोसील की और पाइल्स की जांच भी हो रही है, लेकिन ये जांच सिर्फ वो ऑब्जर्व कर रहे हैं, मतलब आपको बोलेंगे कि अपने कपड़े नीचे करो और उसको वो देखेंगे, ऑब्जर्व करेंगे। अगर किसी पे उनको डाउट हो रहा है तो वो टॉर्च से चेक कर रहे हैं, ठीक है। नॉर्मल देख के चेक करें, हाथ वगैरह वो नहीं लगा रहे हैं, बस देख के चेक करेंगे। किसी को डाउट हो रहा है तो टॉर्च से फिर उसको थोड़ा बारीकी से भी वो चेक कर रहे हैं। दूसरा यहीं पे एक पॉइंट समझ लो, अगर किसी को इनमें से कोई प्रॉब्लम होती है हर्निया, हाइड्रोसील या पाइल्स की, तो उसको तीन महीने का टाइम दिया जाएगा, ठीक है ना। ये वहां से मुझे पता लगा है कि उसको तीन महीने का टाइम दिया जाएगा और वो ऑपरेशन करा के दोबारा आ सकता है, ऐसी इंफॉर्मेशन मिली है। बाकी यहाँ पर देखो बीपी, ब्लड प्रेशर का आपका टेस्ट हो रहा है, और जो बीपी है ना, अगर किसी का बढ़ा हुआ है उसको कह रहे हैं कि बाहर जाके बैठो, पानी वानी पियो, दोबारा आना। अगर फिर भी बीपी बढ़ा हुआ है तो उसको नेक्स्ट डे बुलाया जाएगा, ठीक है। तो ज़्यादा आपको जो है हाइपर नहीं होना है जो आपका बीपी बढ़ जाए। तो यहाँ पर ये हो गया। और डिवीजन का जो ऑप्शन है वो वहाँ पे मिलेगा, जब आप डीवी के लिए जाओगे ना तो वहाँ पे डिवीजन्स आपसे भरवाई जाएंगी, प्रेफरेंस भराई जाएगी। तो जहाँ पे भी नज़दीक में आपको जॉब लेनी है वो डिवीजन देख के भरना। अब यहाँ पर एक बड़ी बात हम लोग कर लेते हैं जो थंबनेल मैंने लिखी है कि डीवी की जो सेकंड लिस्ट है वो आना तय है। ऐसा मैं क्यों बोल रहा हूँ, देखो इससे पहले मैंने सिकंदराबाद के एक स्टूडेंट से बात की थी, वहां पर भी उन्होंने बताया था कि लगभग सौ में से जो है 15 से 20 स्टूडेंट कंप्लीट प्रोसेस में, चाहे डीवी और मेडिकल को मिला लें तो कंप्लीट प्रोसेस में 100 में से 15 से 20 स्टूडेंट एब्सेंट हैं, ठीक है। तो सीधा सीधा कितना हो गया, 20% यहाँ पर आप कह सकते हैं कि एब्सेंट परसेंटेज हो गया, वो मैंने 100 के अकॉर्डिंग बताया। तो ऐसा ही कुछ चंडीगढ़ से भी सुनने को मिला है कि काफ़ी जो स्टूडेंट हैं वो डीवी में एब्सेंट हो रहे हैं। अब उसका कारण कोई ज़्यादा इसमें रॉकेट साइंस नहीं, सिंपल सा है, काफ़ी लोगों का सिलेक्शन एनटीपीसी में भी हो चुका है और वो पीटी भी दिए हैं, ठीक है, या कोई और भी कारण हो सकता है, लेकिन डीवी में स्टूडेंट एब्सेंट हो रहे हैं। और जिससे हमें ये पता लगता है कि डीवी की सेकंड लिस्ट आना बिल्कुल कंफर्म है, क्योंकि देखो वन रेशो वन में स्टूडेंट बुलाए जा रहे हैं, कोई भी स्टूडेंट वहाँ पे फालतू नहीं है। तो जितने भी 10% 20% स्टूडेंट की वहाँ पे कमी पड़ रही है वो अभी हाल फिलहाल में, मतलब जैसे ही ये फर्स्ट राउंड का डीवी कंप्लीट होगा इसके बाद ही दूसरा कट ऑफ आएगा, हो सकता है इसके बीच में आ जाए, और बाकी जो बाउंड्री लाइन पे स्टूडेंट है जिनके पॉइंट्स में मार्क्स कम है उनको बुलाया जाएगा और उनका यहाँ पे डीवी कंडक्ट कराया जाएगा। सबसे बड़ी न्यूज़ ये मिली है। बाकी देखो आज मैंने अपनी कम्युनिटी पे भी पोल डाल दिया है, अब जैसे जैसे स्टूडेंट से बात होगी तो मैं आपको कोशिश करूंगा कि लाइव भी जो आ, उनका रिव्यू है वो दिलाऊं, क्योंकि लाइव में थोड़ा प्रॉब्लम ही होती है कनेक्टिविटी की, इसलिए मैं फ़ोन पे बात करके आपको बता देता हूँ, लेकिन थोड़ा लाइव का भी हम लोग अरेंजमेंट करेंगे और प्रॉपर वे में आपको पूरी इन्फॉर्मेशन दूंगा, इसलिए आप चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लेना।